तो दोस्तों PM Kisan ekyc को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आई है, जिसमें कि ऑफिशियली PM Kisan के ekyc करने के लिए जो गूगल क्रोम की सेटिंग है उसको आपको किस तरह से रखना है उस चीज को बताया गया है। दोस्तों यहाँ पर जो है आप सभी वीएलईज को पता है कि जो PM Kisan Samman Nidhi योजना है उसका ekyc को लेकर बहुत सारे एरर्स आ रहे हैं, मतलब बहुत सारे वीएलईज उसको कर नहीं पा रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ऑफिशियली जो है गूगल क्रोम की सेटिंग को बताया गया है कि किस तरह से आपको उस सेटिंग को करना है और इस सेटिंग को करने के बाद आप आसानी से ई केवाईसी कर पाएंगे अपने कस्टमर का। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीटली बताने वाला हूं कि आपको जो है ई केवाईसी अगर करना है तो आपको आपके गूगल क्रोम में कौन सी सेटिंग करनी होगी, जिसके बाद आप जो है इजीली PM Kisan Samman Nidhi योजना का ई केवाईसी कर पाएंगे। तो चलिए कौन सी वो सेटिंग और आपको किस तरह से करनी है आज के इस वीडियो में कंप्लीटली बताने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पर ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पे आपको इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलते रहता है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज के इस कमाल की इस पोस्ट को जो है CSC VLE help desk Telegram channel के माध्यम से शेयर किया गया था।
तो दोस्तों
तो, तो दोस्तों इस पोस्ट को मैंने अपने जो MNS DIGITAL का फैमिली ग्रुप है यहाँ पर शेयर किया था। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि PM Kisan ekyc के दौरान जिनके पास मंत्रा डिवाइस है एवं ई केवाईसी के समय उनको जो है इस तरह के एरर आ रहे हैं, या जिनके पास मार्फो का डिवाइस है उनको ई केवाईसी को लेकर विभिन्न तरह के एरर आ रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों आपको जो है सबसे पहले आरडी सर्विस की ऑफिशियली वेबसाइट पर जाना होगा। यहाँ से आपको जो है मंत्रा का ऑफिशियली जो आरडी सर्विस होता है उसको डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद आपको window H T T P local host एवं विंडो एच टी टी पी driver को डाउनलोड करके इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने के बाद आपको सिस्टम को रीस्टार्ट जरूर से करना है। अब दोस्तों ये दोनों ड्राइवर्स को आपको किस तरह से डाउनलोड करना है मैंने वीडियो आपको बता दिया है, आई बटन में जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं एंड मंत्रा का आप जो है ड्राइवर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। उसी तरह से आपको जो है अगर आप मार्फो का यूज कर रहे हैं तो आपको आपका मार्फो की लोकल होस्ट वाली सेटिंग को इंस्टॉल करना है। किस तरह से करना है वो भी मैं आपको एक वीडियो में बता चुका हूं। ये दोनों वीडियो आपको इस वीडियो के एंड में जरूर से देखने के लिए मिलेंगे। आपकी जो भी डिवाइस हो आप उस वीडियो को सिलेक्ट कर लीजिए और आप जो है उस वीडियो को देख के अपनी डिवाइस की इजीली सेटिंग कर पाएंगे, ठीक है ना। अब दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपकी डिवाइस की सेटिंग करने के बाद आपको गूगल क्रोम में जाना है। अब गूगल क्रोम में जाने के बाद आपको फ्लैग में जाना होगा। फ्लैग में एक बार जाने के बाद आपको रीसेट ऑल करना होगा। उसके बाद अलाउ इनवैलिड सर्टिफिकेट को आपको जो है इनेबल करना होगा, ठीक है ना। तो कैसे करना है चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूं। जैसे कि आप गूगल क्रोम में जाते हैं तो यहां पर आपको जो है थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है ना। आपको यहां पर क्लिक करना है। यहां पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको यहां पर आ जाना है, ठीक है ना। तो जैसे ही आप यहाँ पर आ जाते हैं उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ सर्च वाले बटन पर आ जाना है और यहाँ पर जो है आपको टाइप कर लेना है क्रोम double dot double slash flag, ठीक है ना। ये मैंने इसको अपने टेलीग्राम चैनल पे कंप्लीटली शेयर कर दिया है, आप वहां पर जाकर इसको देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर जो है आपके सामने इस तरह के ऑप्शंस आ जाएंगे, ठीक है ना। आपको सबसे पहले तो यहाँ पर रीसेट ऑल करना है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको रीसेट ऑल का बटन दिखाई देगा, ठीक है ना। आपको सबसे पहले रीसेट ऑल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है इनवैलिड सर्टिफिकेट लोकल होस्ट, ठीक है ना। ये आपको सिलेक्ट कर लेना है और इसको यहाँ से इनेबल करना है। तो चलिए हम इसको सबसे पहले तो रीसेट ऑल पे क्लिक कर लेते हैं। रीसेट ऑल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक रीलॉन्च का ऑप्शन आएगा, रीलॉन्च करेंगे तो जैसे ही आप रीलॉन्च करेंगे तो आपका जो क्रोम है एक बार बंद होकर दोबारा से रीस्टार्ट होगा, ठीक है ना। तो हमारा क्रोम जो है यहाँ पर दोबारा से रीस्टार्ट होने लगा है और आप देख रहे हैं कि आपको सारे ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल रहे हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है लोकल होस्ट टाइप कर लेना है, लोकल होस्ट। तो जैसे ही आप यहाँ पर लोकल लिखेंगे तो यहाँ पर जो है आपको allow invalid certificate for ensures local host, ठीक है ना। आपको यहाँ पर ये डिसेबल हो जाएगा तो आपको इसको इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद आपको एक बार फिर से रीलॉन्च करना है। तो यहाँ पर आपको इस वाली प्रोसेस को करना है आपके गूगल क्रोम में। उसके बाद जो है आप इजीली, बहुत ही इजी तरीके से ई के वाई सी PM Kisan Samman Nidhi योजना का कर पाएंगे। तो दोस्तों ये यहाँ पर जो है ऑफिशियली बताया गया है। अब इस सारी प्रोसेस को करने के बाद आपको क्या करना है, एक बार अपने सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको जो है PM Kisan Samman Nidhi योजना का ई के वाई सी करना है। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी के लिए वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और नॉलेजेबल रहा होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा और अगर आपका जो है सक्सेसफुली ई के वाई सी इस प्रोसेस से हो जाता है तो प्लीज मुझे कमेंट्स करके जरूर बताइए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।